हेलो दोस्तों, jssc परीक्षा में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग नागपुरी भाषा और साहित्य के अगले टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे। अगला टॉपिक दोस्तों हम लोग मंजर भाग दो पुस्तक के अगले तीन कविताओं को पढ़ेंगे, जिसमें कि पहला कविता होगा कलम, जो कि डॉक्टर खालिक अहमद के द्वारा लिखा गया है। और दूसरा नंबर का कविता हो जाएगा दोस्तों भाई भाई, जो कि महेश्वर दास के द्वारा लिखा गया है। और तीसरा जो कविता होगा दोस्तों सरई फूल, जो कि मुकुंद नायक के द्वारा लिखा गया है। इन तीनों कविताओं को हम लोग एक ही वीडियो में आज डिस्कस कर लेंगे। यदि आप jssc एग्जाम से रिलेटेड कोई भी सब्जेक्ट का वीडियो चाहते हैं तो आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में एक बार चेकआउट जरूर करें और हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना ना भूलें। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। ठीक है, तो पहला टॉपिक यहाँ से हम लोग ले लेते हैं पार्ट वाला, जो कि है कलम से रिलेटेड। ठीक है, तो कलम चैप्टर कौन लिखे हैं, तो डॉक्टर खालिक अहमद लिखे हैं। तो चलिए हम लोग फटाफट से इस कविता को आरंभ करते हैं। ज्ञान भंडार कर दोसर नाव है कलम, संसार सृष्टि के बतायक वाला है कलम। ठीक है, मतलब ज्ञान या भंडार का जो दूसरा नाम हम लोग कह सकते हैं वो कलम है। और जो संसार है यानी जो सृष्टि है उसको बताने वाला क्या है, तो कलम है। आदमी से आदमी के जोड़ेला कलम, नेह और अपनैती सिरजाएला कलम। मतलब आदमी से व्यक्ति को जोड़ता है कलम और जो है अपनापन को दिखाता है क्या, कलम। आदमी से आदमी के फर्क करेला कलम और समय और ताकत कर बात गोठियाएला कलम। ठीक है, कलम जो है बहुत सारे समय और ताकत का बात को बताता है। आदमी के आदमी से डरवाएला कलम, सब युग में आगे उठेला कलम। फांसी कर आ चाहे बरी कर हुक्म देवेला कलम। चाहे फांसी का देना हो या उसको आज़ाद करना हो, सभी का हुक्म देने में क्या है, कलम का योगदान रहता है। बम तरवार और हथियार से धारदार है कलम, इतिहास कर पन्ना लाल पियर हरियर करेला कलम। ठीक है, और आगे है कि आओ आइज ईमानदारी से श्रद्धा से पूजा करूँ कलम कर, ज्ञान कर भंडार भरब सत अहिंसा और प्रेम जगाब, लेके सहारा कलम कर। ठीक है, कलम के सहारा लीजिए और क्या है, अपने आप को ईमानदार ज्ञान पूर्वक बनाइए और सत्य और अहिंसा के मार्ग पर चलिए।
तो यहाँ से कठिन शब्द है बरी मने अदालत से छुटकारा पावेक, धारदार मने चोख और हुकुम मने आदेश। ठीक है, चलिए आगे है अगला टॉपिक, अगला चैप्टर भाई भाई। तो भाई भाई को कौन लिखा है? तो महेश दास लिखे हैं। ठीक है, मन बड़ा कांदेला देख देशक हाल, तांडव रूप धैर नाचे है महाकाल। मतलब देश का जो वर्तमान में हाल चल रहा है वो क्या है, थोड़ा सा डरावना पूर्वक है, तो वही लेखक बता रहा है। डोलत है इंद्रसान धरती डावाडोल है, बम बारूद मार काट चगुरदी हिंसा कर जोर है। मतलब चारों ओर हिंसा ही हिंसा दिखाई पड़ रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे है यहाँ से कि देश कर जवान पीढ़ी प्रगति उत्थान कर सीढ़ी। ठीक है, और दिग्भ्रमित गड़बड़ाल है और सिखाए के लाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है प्रगति अवरुद्ध है, मतलब जो डेवलपमेंट है वो रुका हुआ है। जनजीवन क्रुद्ध है, आइज कहाँ गांधी कहाँ आइज बुद्ध है। ठीक है, चलिए आगे है कि आपने में लड़ मोरा कोनो बात न खे, और घरक झगड़ा ओहे जे बाहरी ना देखे। ठीक है, मतलब घर को झगड़ा को आप बाहर मत जाने दें। ठीक है, आगे है कि एके हमर माटी एके हमर माए, एके गो देश कर गोटे समुदाय। ठीक है, तब काले झगड़ा में पंच दोसर बनी, हमरे जब बगड़ी तब उकर बनी। ठीक है, झगड़ा को अपने आप ही जो है उसको सुलझाने का कोशिश करें दोस्तों। सोच भाई मन से लेह एके समुदाय, लहू के फर्क कहाँ जेकर एके गो माए। ठीक है, धरती माँ एक ही गो है तो लहू कर फर्क नहीं है। हमरे कर झगड़ा हमरे निपटाब, आब एके थारी आदिवासी सदान मिल बांट खाब। ठीक है, यहाँ से कठिन शब्द दिया गया है तांडव, भगवान शिव कर विनाश कर नाच, दिग्भ्रमित भरम के पड़ेक और दिशा भरम होएक और अवरुद्ध मने रुकल। आगे है सरई फूल, मुकुंद नायक इसे लिखे हैं। ठीक है, हो हो दिले सरई फूल काले मरली त्रिशूल। ठीक है, कहीं के आमू आँखी झोंकली धूल, दिले सरई फूल काले मरली त्रिशूल। चलिए आगे है कि ना जानी दोष गुन्हा करली का भूल, दिले सरई फूल काले मरली त्रिशूल। बांधी के तोड़ देली प्रेमक फूल, दिले सरई फूल काले मरली त्रिशूल। ठीक है, बीनी मुकुंद बीते कांद के सरहुल, दिले सरई फूल काले मरली त्रिशूल। कठिन शब्द है त्रिशूल मने एक बरन पर हथियार त्रिशूल को बोला जाता है।
सरई फूल माने सखुआ का फूल और यहाँ से धूल यानी कि धूरा। ठीक है, यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे दोस्तों तो कृपया लाइक और अपने दोस्तों का शेयर जरूर करें। और jssc एग्जाम से रिलेटेड कोई भी वैकेंसी जैसे कि उत्पाद सिपाही हो या आगामी स्पेशल ब्रांच, वाहन चालक या जेल वार्डर या वन आरक्षी या झारखंड पुलिस, तो टेंथ लेवल के जितने वैकेंसी होगी उनमें मंजर भाग दो पुस्तक जरूर पढ़ना होगा। तो ये वीडियो उसके लिए भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। आज के वीडियो इतना ही दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।